सब्सक्राइब किजिए मेरे इस चैनल को और पास में दिखने वाले बेल आइगन को ज़रूर दबा दीजिए जिससे कि आपको सारी नोडिफिकेशन तुरूर में बिल सकें अब सब्सक्राइब करने हैं अब आज किसी वीडियों बात करना गया हम आयाटी जैंग फिजिक्स 2018, 2017 और 2016 के Mathematical Physics के जितने भी क्वेशन आ रखें और जितने भी टॉपिक कवर किये गए वोसे सारी हम डिसकुस करेंगी कौन कौन से टॉपिक डिसकुस किये गए जैसे आपको जेस्ट का मिल जाएगा और उत पर विश्ट क्वेशन भी उससे रात में साहब मिल जाएगे ठेके तो ऐस सब्सक्राइब करें लोग पर्षाब सकता है जो लोग पर जाए कि चाहिए और इधर वतर घुंते रहे जाते हैं तो उनके निलिए हम यहां पर देख किआपको आइडिया लग सकता है कि क्या पढ़ना चाहिए मुझे और क्या कोईशन आ रहे हैं तो चलेगे स्टार्ट कर लेते हैं और सुरू कर लेते हैं इस लैच्छर को कि उसमें आपको बहुत सारे सुलिशन भी मिल जाएंगे और उसके बाद जो नेक्स्ट कोईशन दग्राइज हमारे यूनिट रेक्टर से रिलेगेट था सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट आपको क्या चीज़े देखने को मिल रहे हैं जो दो साल की क्वेशन पेपर यहां पर सबसे ज़्यादा आपको 4-year series हो गया और differential equation और matrices ठेक है यहां पर देखिए matrices हो गया differential equation हो गया four-year series differential equation का solution differential equation in matrix form सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट कौन हुआ तीन टॉपिक दो साल में अभी तक इंपोर्टेंट चल रहे हैं जैसे उससे पहले जो 2017 और था उसमें differential equation से रेलेटेड कई टाइप equation आये थे यहां पर देखिए आप लोग सबसे पहले तो differential equation था graphical representation कैसे हम उसको represent कर सकते हैं ठेक है उसके बाद था हमारा differential equation कैसे solve करेंगे log e to the power 80 यह सब करके differential equation का solution find out करना था आपको देखने को मिल रहा differential equation in matrix form आपको differential equation की बहने उसको पहले matrix form में करनावड किये जिए उसके बाद उसको solve कीजिए कुछ ऐसे variable से जिनके value आपको find out करनी ऐसे related थोड़ी घुमाग एक question आ चुका है ठेक है उसके बाद करेंगा जो second वाला था volume integral था और यहां पी जो last question है question based on all types of coordinates and relations to तो coordinates जीतने भी हो सकते हैं cylindrical, spherical, cartesian इन सब से related जीतने भी question बन सकते हैं इन सब को जरूर पढ़िएगा और इनके बीच में क्या relation हो सकता है जैसे कि आपको Cartesian दे रखा होगा आपको convert करने आ जाहें कि आप उसको spherical में कैसे convert कर सकते हैं और spherical से cylindrical में कैसे convert कर सकते हैं यह सार्षी बहुत ही जदा important यह सार्षी आपको पढ़नी पढ़िए अदर्वाइस आप छोटे छोटे से question में भी confused हो सकते हैं और फिर यहां पर देखें how to find roots of effects आपको कोई guys function given होगा वहां पर उसको आप analysis करके वहां से roots find out कर सकते हैं फिर बोल देगा कि इसके roots complex होंगे कि real होंगे मैजिनरी होंगे इसका root zero होगा या फिर ऐसा होगा वैसा होगा तो ऐसे based question भी आपको देखने को मिलेंगे ठेक है उसके माद अगर बात करेंगा इस टेलर सीरीज 2018 में टेलर एक्सपेंशन से related with question आ रखा है जो कि बहुत ही जदा important है ठेक है अब मैं आपको starting से ब जाते हैं जो सबको एक तरह से पता होता है कि यह topic होता है यह topic होता है अब आप कभी भी अगर आप mathematical physics के book खोलो आपको सबसे पहले elaboration operator सबसे पहले पढ़ाये जाता है यूनिट रेक्टर आपको 12th में 9th में पढ़ा दिया जाता है उसके बाद 4-year series भाई BSC में जैसे ही क्वेस्टन भी पढ़ा दिया जाता है सेगंड सबसे रहोगे तो फिर हमारा मैट्रीस यह भी इलेवेट 12th में पढ़ा दिया जाता है तो भाई इन पर बेस्ट क्वेस्टन बस करने हैं आपको concept आपकी basic से ही मिल जाएगा foundation आपको clear हो चाहिए तभी सारी question आप solve कर सबें ब बहुत एठी साब लोग solve कर लेंगे यह मत सोची कि 20 गंटे मेरे को पढ़ना है 50 गंडे पढ़ना है ऐसा नहीं होता पढ़ाई पढ़ाई होती है थक जाते हैं काम खतम हो जाता है ठीक है स्मार्ट और कीजी 5 गंटे पढ़ों बहुत अच्छे से हो जाता है बहुत लोग है ठीक है तो यह सारे टॉपिक आप लोग देख लो कौन-कौन सी यहां पर जो आपने नाम नहीं सुने सारे के सारे पढ़ने चाहिए यह भी पढ़ना चाहिए बहुत ही ज़्यदा इप्ढ़ने टॉपिक है ठीक है यह तो होगया 2018 का 2017 का 2016 का देख लेते जिससे कि आप लोग कुछ भी गुशाय जा सकता है कि आप पता इंका जो टॉपिक रिपीट हो रहा उनमें रिपीट कर दिया जया एक्स टैम रिपीट जो रहा इसमें रिपीट कर दिया टॉपिक वह होगा बस थो रहला से कोईशन घुमा देला सकता है तो 2017 हमने देख लिए अब 2016 पर पिल्ट लेते हैं तो बाइस यह हमारा आईटी जैंग फिजिक्स 2016 का मैफ्रमाटिकल फिजिक्स के जितने भी क्वेस्ट पुछे गाई थे वो रहे ठीक है तो पहला हमारा होगे गाईस कॉंप्लेक्स इनालिसिस का अभी इसको यही परहने देते हैं लेकिल जो लास्ट दो पेपर में हैं और है है इन तीनों को तॉपिक करने तीन को आपको हमेशा ही देखने को मिलेंगे इन सारे टॉपिक से है उसके बाद की हम Sonny करते ही आ रहे आपको विक और फे ल सुलीशने से पूछ देखने को मिल सकते हैं पूछ देगा कि यह जो function है जो solution है non-trial exist करता है तो इससे रिलेटेट भी आपको फोरीर से तो कर ही दिया है आपको बताना है जिससे कोई भी स्फेर बनाया है स्फेरिकल होगा पैरागोलिक होगा लैक्टिकल होगा जी सारे question आ सकते हैं ठीक है तो इसारे question पर विद्वासा माइंड आप लोग फोकस करके देख लीजेगा कि यह question कैसे बनते हैं और जो लास्ट है गाइस को बेच भी आपको question कर लेना है क्योंकि अब प experiment करते हैं तीन experiment आपको ट्राइल तो लेने ही पड़ जिससे कि आप average लगा सके कि आप वहां से कौन-कौन सी चीज़े सही लाप आ रहे हैं तो हमने जो तीन paper discuss करें हैं आप यहां से अगर इंसार टॉपिस को पढ़ लेते हैं तो आपको कुछ बाहर पढ़ने की जरूरत नह हैं मतलब क्या पढ़ना है आपको कम से कम बस 17-18 ही टॉपिक पढ़ने हैं ठीक है तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर आपको प्ल हो चुका है आप लोग अगर ग्रू आपको को चाहए जड़ने हैं